अगर आपको इतना confidence है मैंने का है confidence है हम कह रहे हैं हम हारने के लिए case नहीं लड़ेंगे जितनी ताकतें उनके साथ हैं उनसे 22-23 गुना ज्यादा ताकत हम लोगों पे लगा रहे हैं पूरी ताकत लगा रहे हैं हमारी जमातें और मेरे पास सब सबूत हैं कि ये वाला case भी ये जो इंतिजामिया committee है मत्रा की इदगा मज़िद की उनके पास इतना pressure डाल रहे हैं कि आप समझो हम करोड़ रुपे खर्च कर देंगे दुनिया का बड़े से बड़ा वकील ले आएंगे प्राचा साब को अटा दो मैं तो यहीं काटा हूँ मत्रा का नहीं रहने दे रहा है आप कह रहा है ग्यानवापी का रहने देंगे मेरे पास वो एक हमारा वाला रास्ता है peaceful protest का और बहादरी वाला रास्ता अपनी जान और अपने परिवार पे खत्रा लेने के लिए और चेश बचाने का रास्ता एक दूसरा रास्ता भी है शेरोशारी करने का एक तीसरा रास्ता भी केस हारने के लिए लड़ने का जो लोग district court के फैसलेंस सीधे सिद्ण कोर्ट जाते हैं वह हारने के लिए cryptocurrencies लाने का और केस हारने का साइड बाइ साइड उधर से भी पैसे और फाइदा और इधर से जन्ता को बेवकुब बना कि भी पैसे फाइदा कि अगर एक वे declared और वयवकील की जड़ूत है में जिसको लेकर बड़ा हंगामा हुआ सोशल मीडिया में कि बड़ी शांदार तफिरा किया है लोग तंत्र का मजाक उड़ाया जा रहा है लेकिन कोई फैसला जब आने की बात होती है फैसला ये भी दिया जा सकता था कैंसिल किया जाता है ऐलक्शन को इसके साथ ही मुसल्मानों के इशूस पर अगर हम बात करते हैं सबसे बड़ा मामला ग्यानवापी की मिसाल है कि दो घंटा पहले फैसला देता है जज रिटार्मेंट से और सुप्रिम कोट भी देख रहा है तमाम हाई कोट भी देख रहे हैं जमातों का ये कहना है कि हम रात में ही सुप्रिम कोट पहुचे सुबा हमें वापस भीज दिया गया कि आप हाई कोट जाइए हाई कोट ने अगले दिन मना कर दिया अब हाला कि उसको एकसेट किया है अपील को तो क्या कहना चाहेंगे कि ये सारी महज दिखावा है सुप्रीम कोट का क्या सुप्रीम कोट का तो देखे अभी जो शेरोशायरी के लोग हैं तो सुप्रीम कोट के जजिस भी तो देश के नागरिक हैं दो रास्ते हैं ना एक हमारा वाला रास्ता है पीस्फिल प्रोटेस्ट का और बहादरी वाला रास लोग डिस्टिक कोट के फैसले से सीधे सुप्रीम कोट जाते हैं वो हारने लिए केस लढने वाली टीम हो सकती है उसके बाद दू म दबाके भाग के फिर ही कॉर्ट जाते हैं यह दिखाना चाहते का हम रातो रात Chief Justice को जगा सकते हैं जगाने से क्या होगा लेके क्या आते हो हाथ में वो बताओ कौन सा केस आप जीते हो इतने बड़े-बड़े वकीलों को करके भी और वकील साब आपके कहते हैं कई मिसाल हैं कि Supreme Court ने रिलेफ दिया है इनको दिया है Supreme Court ने बहुत सारी मिसाल है मैं ही बता दूँगा अरनब को सवामी को दिया है दिया है ना तो अरनब को सवामी को दे सकते हैं आभी तो यह लग रहा था कि रात में पूजा शुरू हो सकती है और जो हुई भी रात के दो बज़े फिर वही लगाता तो हाई कोट जाना चाहिए था ना मैं यह बता रहा हूँ आपको क्योंकि हाई कोट में Supreme Court में यह बताने की बहुत असानी हो जाती है कि हमने करोड़ रुपे खर्च करके वकील किया रातो रात जगाया तो और भी कई करोड़ रुपे खर्च हो गए मारे आप गेम समझ यह जब तक गेम नी समझेंगे कोई solution नी होगा गेम जनता को बेवकूफ बनाके पैसे चुराने का और केस हारने का side by side उधर से भी पैसे और फाइदा और इधर से जनता को बेवकूफ बनाके भी पैसे फाइदा यह कोई सिर्फ मुस्लिम्स के साथ ही नहीं हो रहा है और भी कम्यूटी के साथ ऐसा हो रहा है लेकिन कम्यूटी का काम यह है कि ऐसे लोगों को बेनकाब करे या मजबूर करे कि इमानदारी से काम करो बेइमानी से काम मत करो काट की आंडी है एक बार चड़ती है लेकिन यहां तो यह काट की आंडी बार बार वो ही चड़ा रहे हैं हर बार भाग के सुप्रीम कोट आते हैं हर बार सुप्रीम कोर्ट से धक्का खाके फिर नीचे जाते हैं तो क्या लगता है आपका लगने का बात यह है कि आला की मुझे बात कहनी नीचे है क्योंकि RSS और BJP और ताकत से हमारे पर हमला करेगी यह मत्रा के केस में ऐसा सब क्यों नहीं हो पा रहा है कियो नहीं हो पा रहा है कर्षनी नहीं कहा है कि 3 गाउँ दे दो भी धान सबह से बोलना है वो विधान सबह से एक समवेदानिक पतपर बैटा हुआ मुख्यमंत्री यह बोला है कि 5 गाउं मांगे थे क्रिषणा ने हम तो 3 मांग रहे है पर हमने तो आपरे फेल तक स्टे ले रכा है सुपरीन कोट पर हम गय थे पहले हाइई कोटी क्योंकि वही सही रास्ता है अन्हीं सार्फित ले रिखा है और ऐसा ले रॉखा है कि जिसमें मुख्यमंतिरी तक ये वाली स्टेटमेंट दे रहे हैं और उन्हें किस प्रकार के क्रिमिनल्स जो रसेसर बीजेपी के हैं उनको हमारे खिलाफ 22-23 उनमें से कई क्रिमिनल्स भी हैं 22-23 लोग हमारे पर हमला कर रहा है 22-23 किसम के पेटिशनर्स और 22-23 किसम के वकील सब्सक्राबों के साथ तो हमें टाइम दे दिया जाए तो सुप्रीम कोट ने भी का वे तुम्हें जल्दी नहीं है तो भाई हम अप्रेल की डेट दे रहें तो यह भी आपके सामने हैं ना कंपेर करें कंपेर करें जो हमारे मेरी शिकायत और मेरा दर्द उन लोगों से है जो हमारे कम्यूइटी के Member of Parliament और ट्रेंड लाइर जैं यहां से नहीं लंडं से ट्रेंड लाइर सें वो अगर आका हमारे साथ लडएंगे मतिरह वाले केस में तो हमारे को कितनी ताकत मिलेगी एक जगा मैं जाओं एक जगा हो जाएं लेकिन कुछ लोगों का तरीका होता है कि शेरोशारी करके वो मुखालफत करते हैं कुछ लोगों का तरीका होता है वो अदालत में लड़के जो बेसिक बात है देखिए जो जो बैरिस्टर होता है वो एक जो ये निजाम है जैसा भी हमारा निजाम है अच्छा है बु पशचना आके खड़े होंगे, कोट में बहस करेंगे, तो हमें किसी हारने वाले वकील की जरुत है, जिसको एक्शली भी उनको पता ही नहीं होता न, कि अगर एक मजभ की नौईयत तो उसी मजभ का मानने वाला ज़्यादा समझ सकता है, या कोई जो इस मजब को नहीं मानता तो उनको वैसे भी दोश देना क्या उनको पता ही नी ट्रिपल तलाग क्या होता है उनको पता ही नी कॉंसेप्ट क्या ट्रिपल तलाग का इदद का क्याट कॉंसेप्ट है तो वो कैसे डिफेंड करेंगे और अगर इसमें कोई गलती होती है तो हम आफी भी मांगते हैं कि अगर आपको इतना confidence है मैंने का है confidence है हम कह रहे हैं हम हारने के लिए केस नहीं लड़ेंगे जितनी ताकते उनके साथ हैं उनसे 22-23 गुना ज्यादा ताकत हम लोगों पर लगा रहे हैं हैं लेकिन हम survive कर रहा हैं क्योंकि हम हारने के लिए नहीं जीतने के लिए केस लड़ो है हमने कहा है केस गरेंगे oh हम ममिलि बखत कर नहीं करेंगे और ही खाइभी और गयानवापी का केस आप ललीजे मैंने तो कोई करोड़ करोड रूपिज यूजह नहीं अर मेरा ट्रैक रिकॉर्ड भी हारने का नहीं जीतने का है लेकिन पूरी ताकत लगा रही है हमारी जमाते हैं और मेरे पास सब सबूत है कि ये वाला केस भी ये जो इंतजामिया कमेटी है मत्रा की इदगा मज़िद की उनके पास इतना प्रेशर डाल रहा है कि आप समझो हम करोड रुपे खर्च कर देंगे दुनिया का बड़े से बड़ा वकील ले आएंगे प्राचा साब को अटा दो मैं तो यहीं काटा हूँ मत्रा का नहीं रहने दे रहा है आप कह रहा है ग्यानवापी का रहने देंगे मेरे पास वो उन्होंने वो लोग हैं जिन्होंने परस्नल लॉब बोर्ड में मुझे रखा किसलिए कहता वो वली रह्मानी साब अल्ला उन्हें जन्नत नसीब करा है उन्होंने रखा था मुझे कि यह एक ब्रिलिंट लॉयर है कौम का और यह effective solutions देता है मुझे 2015 में वली रह्मानी साब के सामने और यह record पे है 2015 में मैंने कहा था कि यह बाबरी मस्गत का case हारने के लिए लड़ा जा रहा है यह record पे है personal law board की जो general body की meeting है उसमें record पर है है तो मुझे उसके बाद भी यह बादा करके general body की meeting में आपको file दी जाएंगी file नहीं दी गई बाबरी मस्गत की कभी भी देखने के लिए भी नहीं दीगे समझ सकते हैं आप क्या साजिश हो रही है मेरा रोप क्या उनके वकील ही कह रहा है हारने के लिए केसिस कुछ केसिस हारने के लिए लड़ते हैं और जो वह 100 हमारे केस हारे हैं वह उनकुछ केसिस में सोगा वरना वह किसी इंडस्ट्रिस का केस लड़ते तो जीतते हैं उनके बारे में गोगई साब ने यह का था कि कुछ पांच्छे वकील हैं जो जो उससे setting करते हैं यह गोगोई साब ने स्टेट्मेंट दे रखी है मेरे खाल से नवीका कुमार को इंट्रुव में दिया था उन्हें जब वो रिटायर हुए थे उसके फॉरण बार उन्हीं वकील के बारे में स्टेट्मेंट दिया आप जाके देख लो आप गूगल कर लो वही वकील इनको कि बाबरी मस्जिद के लिए ट्रिपल तलाग के लिए और इसके लिए मैंने तो इसाब भी नहीं मांगा लेकिन बात पैसे की नहीं है पैसे ले रहे हो तो जंता को बताओ भी हमने इतने पैसे लिए और इतने खर्च किये पैसे और जो पैसे नहीं ले रहा उसकी कम से कम मुझे भी मैं भी हट जाओंगा मतरा से लेकिन जीतने के लिए तो लड़ना शुरू करो आप इतनी सी बात है बस